हमारा झंडा इसलिए नहीं फहराता क्योंकि हवा चलती है। यह हर उस जवान की आखिरी सांस से फहराता है जो उसकी रक्षा में अपने प्राण न्योछावर कर देता है। भारतीय सेना इस देश की मुट्ठी है जिसकी उंगलियां हैं उसकी रेजिमेंट्स। हर एक regiment सेना परिवार का एक सदस्य है और उनकी जीवनी भी। 1971 पूर्वी पाकिस्तान पश्चिम पाकिस्तान से अलग होकर एक नया देश बनाने की जंग लड़ रहा था और आजादी की इस लड़ाई में उनका साथ दे रही थी भारतीय सेना। 10 दिसंबर की रात भारतीय सैनिक एक खास मिशन पर निकले थे। मिशन था मैनामती रिज पर कब्जा। बांग्लादेश की राजधानी ढाका से 114 किलोमीटर दूर है लामलाई की पहाड़ी, जिसका उत्तरी छोर है मैनामती। पाकिस्तान का मैनामती बसे हथियारों का गोदाम भी था और इस वजह से ये गढ़ की तरह सुरक्षित थे। पाकिस्तानी सेना मजबूत डिफेंस पोजीशन पर थी और इस जंग को जीतना आसान नहीं था। रात 12 बजे भारतीय सैनिकों ने मैनामती पर कब्जा करने का ऑपरेशन शुरू किया। अंधेरे की आड़ में वे एक पहाड़ी पर चढ़े और वहां से फायरिंग शुरू की, लेकिन अफसोस, दुश्मन उनकी फायरिंग रेंज के बाहर था। उन्हें किसी तरह और करीब पहुंचना जरूरी था। उन्होंने दूसरी ओर से हमला करने का निर्णय लिया। वो दूसरी पहाड़ी चढ़कर बेस के और करीब पहुंचे और हमला बोल दिया। दुश्मन इस अचानक हुए हमले से चौंक गया, लेकिन सुरक्षा कड़ी थी और पाकिस्तान जल्द संभालकर भारतीय सेना पर फायरिंग करने लगे। वो आक्रमण का मुंह तोड़ जवाब दे रहे थे। दुश्मन की तादाद भी ज्यादा थी और उनके पास बेहतर बंदूकें भी थी और साथ थे टैंक्स। युद्ध का पासा पलटने लगा। स्थिति इतनी गंभीर थी कि भारतीय सेना को वापस लौटने का आदेश दिया गया।
लेकिन सिपाहियों पर ऐसा जुनून सवार था कि उन्होंने वापस लौटने के आदेश को अनदेखा करने का फैसला किया। 12 घंटे ये सिपाही अपनी जान की फिक्र ना करते हुए दुश्मन की बेहद मजबूत सेना पर वार करते रहे। 12 घंटे फायरिंग चलती रही, युद्ध चलता रहा। लेकिन 12 घंटे बाद पाकिस्तानी सेना की हिम्मत टूट गई। उन्होंने अपनी पोस्ट छोड़ दी और वे पीछे हट गए। एक बार फिर साबित हुआ कि जीत हिम्मत वालों की ही होती है। जिन साहसी वीरों ने विजय का बिगुल बजाया और मैनामती रिज पर भारत का झंडा फहराया, वे थे सिपाही rajputana rifles के।
के वीर हम, राजनीति के वीर हम, काल के विकाल हैं, कूदते हैं युद्ध में तो करते भूमि लाल हैं। राजनीति के वीर हम, काल के विकाल हैं,
rajputana rifles indian army की सबसे पुरानी राइफल regiment है। राजपुताना ब्रिटिश राज में एक पूरा इलाका कहलाता था, जिसमें आज के समय के उत्तर और मध्य के राज्य शामिल हैं, जैसे राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, यूपी का पश्चिमी हिस्सा और मध्य प्रदेश का उत्तरी और पश्चिमी हिस्सा।
क्योंकि ज़्यादातर जवान गांव से आते हैं और आप जानते हैं कि गांव में इज्जत और इकबाल सबसे बड़ी चीज़ होती है। लड़ाई में हार के पीछे जाने वाले की कोई इज्जत नहीं है, सब जानते हैं। और उस वजह से आप देखेंगे बारंबार इतिहास के पन्ने उठाएं, राजरफ के जवान आपको कामयाबी के सबसे बड़े स्तर पर मिलेंगे।
rajputana rifles का भव्य regiment सेंटर भारत की राजधानी दिल्ली में है। मातृभूमि के लिए मर मिटना यह rajputana rifles के लिए सिर्फ एक कहावत नहीं, यह उनका पेशा है। इसी जज्बे को दर्शाता भगवत पुराण का एक वाक्य इस regiment का सिद्धांत है, वीर भोग्य वसुंधरा।
ये संस्कृताइज्ड वर्ड है, इसका मतलब है कि the victorious takes the control, यानी ज़मीन उन्हीं की है जो ब्रेव है, वीर है। वसुंधरा is land, कि land belongs to the brave.
और राजपुताना की वीर भूमि में रहने वाले इन राजपूतों की बहादुरी को देखते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी ने 18वीं सदी में इनको अपनी एक बटालियन में भर्ती किया। इस बटालियन में फ्रांस के सैनिक भी थे और साथ मिलकर इन्होंने बड़ी जिम्मेदारी से कई मोर्चों को संभाला। और फिर राजपूतों की फुर्ती, सूझबूझ और साहस को देख इनकी एक अलग राइफल बटालियन खड़ी की और उसे नाम दिया बॉम्बे सिपोइज। सबसे पहले सिर्फ मस्केट्स हुआ करती थी और यही बॉम्बे सिपोइज के भी पास थी। इसके बाद जब मस्केट्स को अपग्रेड किया गया तो आई राइफल्स। मस्केट सबसे पुरानी बंदूक है। मस्केट और राइफल्स में कारतूस की लोडिंग और अनलोडिंग में फर्क था। मस्केट में मजल के जरिए कारतूस डाली जाती थी जो कि समय लेता था। वहीं जब राइफल्स आई तो यह काम आसान हुआ। राइफल्स में कारतूस पाउडर डाला जाता था और फिर बुलेट्स। मस्केट और राइफल्स की मार्ग क्षमता में भी फर्क था।
जो यूनिटें ऑपरेशंस में, लड़ाई में अच्छा परफॉर्म कर रही थी, उनमें से चुन के कुछ यूनिटों को इन्होंने राइफल से इक्विप किया और ये राइफल से इक्विप होने के बाद में वह राइफल regiment के नाम से जानी गई।
बॉम्बे सिपोइज पहली ऐसी इन्फेंट्री थी जिसमें केवल राजपूत शामिल थे। 1921 में फिर ऐसी 6 बड़ी बटालियंस को जोड़कर 6th rajputana rifles का आगाज हुआ और यही rajputana regiment बनी हिंदुस्तानी सेना की पहली राइफल बटालियन।
जब चाहो ऑन हो जाओ, एपिक ऑन चलाओ। Available across all devices.